Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं आनंद और आप देख रहे हैं Planet Blue. आज की video में हम बात करने वाले हैं Guinea pigs के बारे में, तो मैं पूरी डिटेल में आपको बताने वाला हूं। तो चलिए बिना किसी देरी के video शुरू करते हैं। ये जो साउंड आपको सुनाई दे रहा है ये इनके हंग्री होने की निशानी है। जब ये भूखे होते हैं तब ऐसी आवाज़ निकालते हैं। तो आपके सामने पेश है मेरा मेल Guinea pig. इसका नाम फ्लैश है क्योंकि ये बहुत तेज़ भागता है। और ये देखिए कैमरे को देख के यहाँ से वहाँ भागने की कोशिश कर रहा है, गायब हो गया, फिर से लाता हूँ। तो ये देखिए, ये है फ्लैश, मेरा मेल Guinea pig, और इसकी एज होगी अभी पाँच से छः महीने के लगभग। मेरे पास एक फ़ीमेल भी है लेकिन वो केज के अंदर है। मैंने केज में एक घर लगाया, वो बाहर नहीं निकली, तो अभी मैं मेल को ही लेकर आया हूँ। और देख सकते हैं आप, ये खा खा के बहुत हेल्दी हो गया है। तो मैंने पेयर लिया है क्योंकि मुझे Guinea pig बहुत पसंद थे और इनके बच्चे भी बहुत क्यूट होते हैं। मैं इनके ऊपर पूरी वीडियोस बनाने वाला हूँ, सारी सीरीज़ इनके बारे में। वैसे इनको पालना कुछ हार्ड तो नहीं है, लेकिन फिर भी मैं video बना के जो भी बातें होंगी आपके साथ शेयर करूँगा। तो ये देखिए कितने शांति से बैठ गया है। और ये लोग बहुत अच्छे होते हैं अगर आप इन्हें पालते हैं तो। इनकी मेंटेनेंस भी बहुत कम है, ये खेलते बहुत अच्छे से हैं और आपके फैमिली के हर मेंबर को पहचान लेंगे। और अगर आप चाहें तो गूगल पे सर्च कर सकते हैं, इनका जेनेटिक डीएनए जो होता है उसमें 98% ये इंसानों से मिलता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इनके फीड के बारे में। तो जो भी मैं खाना बताने वाला हूँ आपको, चाहे वो फ्रूट हो या वेजिटेबल, आप वही दें, उससे अलग कुछ ना दें, उसके पत्ते या डंठल। आप इन्हें खाने में बनाना दे सकते हैं, एप्पल दे सकते हैं, ऑरेंज भी, और स्ट्रॉबेरी, कीवी, अमरूद और पाइनएप्पल भी दे सकते हैं। वेजिटेबल्स में आप इन्हें कैरेट दे सकते हैं, टमाटर हो गया, पत्ता गोभी हो गई, सलजम, ब्रोकली, शिमला मिर्च, या फिर ये बीन्स, मेथी, धनिया, खीरे, पुदीना, या फिर सरसों, या फिर गोभी के डंठल जो होते हैं, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये दे सकते हैं। ये आप इसको खाने में रोटी भी दे सकते हैं, चावल भी दे सकते हैं। कई लोग सोचते हैं कि रोटी चावल से इनका पेट ख़राब हो जाएगा, लेकिन ऐसा नहीं है। मैंने फीड किया इन लोगों को और कुछ भी प्रॉब्लम नहीं हुई है। रोटी तो ये और चाव से खाते हैं, और चावल खाने से चावल खाना इनके लिए अच्छा भी है क्योंकि इनमें जो फैट होता है वो चावल से बरकरार रहता है और इन्हें कोई प्रॉब्लम भी नहीं है। तो मैं कैमरे को केज की ओर लाया हूँ और आप देख सकते हैं पीछे के साइड पे फ़ीमेल है ब्राउन कलर की। उसकी ब्रीड मैंने चेक की तो उसका नाम रिंडल था और फ्रंट वाला पता नहीं क्या है, लेकिन ये एक नंबर का नमूना है।
इन्हें जितना खाना खाना पसंद है उतना ही ज़्यादा इन्हें खेलना पसंद है। फ़िलहाल इन्हें ठंड में मैंने केज में रखा है और ये बॉक्स लगा दिया है ताकि रात में ये सो सकें और ठंड ना लगे। और मैं इस केज को पूरा चादर से लपेट देता हूँ। मैंने केज में यहाँ सिपर लगाई है, वैसे इसमें से पानी थोड़ा थोड़ा पीते हैं लेकिन उतना नहीं पी रहे। और अभी इस समय मैंने इन्हें पालक दिया है, ये पालक खा रहे हैं। तो स्क्रीन पे मैंने जो भी खाना दिखाया था आपको, आप वो दे सकते हैं। Guinea pigs के पैलेट भी आते हैं ऑनलाइन, आप वो भी दे सकते हैं। लेकिन इंडिया में अगर आप ये नेचुरल खाना इन्हें देते हैं तो ज़्यादा सही है, क्योंकि अमेरिका में या दूसरी कंट्रीज़ में उन लोगों के पास उतना टाइम भी नहीं होता और अलग जगह के लोग अलग सोच वाले। तो आप देख सकते हैं ये खाने के लिए पागल हैं और ये ब्रीड करते हैं तो इनका लीटर साइज़ सबसे कम होता है, क्योंकि शुरुआत में ये दो से तीन बच्चे देते हैं, कई बार चार भी दे देते हैं और इनका लीटर साइज़ मैक्सिमम आठ बच्चों का है। और ये ब्रीड हर तीन महीने पे कर लेते हैं। अभी तो ये फ़िलहाल छः महीने के हैं और शायद फ़ीमेल प्रेग्नेंट भी है, तो आने वाली वीडियोस आपको इस फ़ीमेल के बारे में भी मिल सकती हैं और मैं अपडेट करता रहूँगा जो भी जैसा होगा। और जो मेन रिज़ल्ट होगा, हमें ये फ़ीमेल ब्रीड कर चुकी है या नहीं कर चुकी, प्रेग्नेंट है कि नहीं, ये तो हमें सत्तर दिन बाद ही जानने को मिलेगा। और बाकी इनकी केयर रैबिट से बहुत आसान है, क्योंकि रैबिट अगर कहीं पे गलत खाना खा लेता है या फिर कुछ सड़ा गला खा लेता है या अपनी बीट खा लेता है तो वो परेशान हो जाता है, उसको ठंड में और भी कई बीमारियां हो जाती हैं। लेकिन Guinea pigs रैबिट्स और हैमस्टर से काफ़ी हार्ड हैं और ये पालने के लिए बेस्ट हैं। अगर आपका छोटा सा घर है, आप एक फ्लोर में रहते हैं और आप पेट रखने के बारे में सोच रहे हैं तो Guinea pig आपके लिए बेस्ट है, क्योंकि वो आपके साथ खेलेगा भी, आपके फैमिली में सभी को पहचान जाता है। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको video पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ video लाइक करें, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और नेक्स्ट video का इंतज़ार करें।